असलाम लेकम आपर आपको यह जोड़ते हुए यहां पर दो उर्फी अलफाज लिखना है और यहां पर सह उर्फी अलफाज लिखना है यह जोड़ते हुए लिखना है अब अलफाज लिखना है यहां देखिए अब हम दो उर्फी अलफाज दिखेंगे अलीफ बे अब अलीफ जीन अच अजिए अलीफ लाम अलीफ खाफ हक अलीफ खाफ अब अलीफ फे अब ओके चिज़न यह होगे दो उर्फी अलफाज अब हम फिर से इसी तरह यह जोड़ते हुए क्या लिखेंगे से उर्फी अलफाज तीन उर्फी अलफाज बनाएंगे इसी तरह लफ्ज को जोड़ते हुए ठीक है यहां देखिए अब अलीफ जीम छोटी यह अजीव ओके अब नेक्स देखिए दाल वाव अलीव दवाब अब नेक्स सीम वाव अलीव सिवा नेक्स रे अलीव छोटी है यह हो जाएका राई नेक्स स्वार वाव अलीव सिवा नेक्स तो अलीव छोटी है यह हो जाएगा तई यह हो गें तीन वर्फी अलफाज्थ ओकी चिल्रेंड्स यह होगें दो यह हैं दो नेक्स हम इसी तरह हुर्फ एक जोड़ जो और किया बना दिए कि तीन रिफ्य बिनादी हो! चलो आप ?...चलो हम एक बार पढ़ेंगे इस को यह दो हुर्फिये elles- अलीव बेः अलीवीम अाज। अलीव लाह Lena अलीव कव अफ। अलीव खाफ अफ। अलीव फे अफ। ठीक है यह हैं दो खूर्फ इह औरी आफाज। नॉथ यह तीन हुर्फी आफाज बीए तीन खूर्फ में toy देखिए अलीव जीम छोटी यह अजी अलीव जीम अज अलीव लाम अल अलीव काफ अफ अलीव खाफ अफ अलीव फे अफ ठीक है? यह हैं दो हुरफी अलफाज नाव नेट्स यह तीन उरिफियल पाज है यह तीन उरिफियल पाज में देखिए अलीव जीन छोटिये अजीग दाल वाउ अलीव दवा सुरीन वाउ अलीव सिवा रे अलीव छोटिये राई स्वात वाउ अलीव सिवा तौ अलीव छोटिये तै यह होगे तीन उर्फिय अलफास इसी तरह हम लफ्द को जोड़ते हुए दो उर्फिय अलफास लिख लिए तीन उर्फिय अलफास कम्प्लीट हो गए हैं हमारे राइट ओकी चीलर्न शुर्ट यहां देखें व्द को अलग अलग कर लिखा गया था। तो हम यहां क्या करें इसे जोड़के दो उर्फिय अलफास बना दिए और इसे ही जोड़के पुर हम तीन उर्फिय अलफास बना दिए। इसी तरह हम जोड़ते हुए हुर्फ को क्या कर सकते पता है दो उर्फी अल्फाज बना सकते तीन उर्फी अल्फाज बना सकते चार उर्फी अल्फाज बना सकते पांच उर्फी अल्फाज बना इसी तरह हुर्फों को जोड़ जोड़ के हमें लफ्स बनाते जा सकते राइड ओके चुलेंड अनिस्टाइड ना आप यह इसी तरह आपके बुक में कावरिये ओके लाफेज